किसी देरी के शुरू कर देते हैं फटाफट अंदाज में खबरों का सिलसिला। कर्नाटका के बेल्लारी दौरे पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी से करेंगे मुलाकात। राजस्थान के राजनीतिक घटनाक्रम पर भी हो सकती है बातचीत। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्य कार्मिकों को दीपावली पर तदर्थ बोनस का दिया तोहफा। सरकार ने इस निर्णय से प्रदेश के करीब 6 लाख कर्मचारी होंगे लाभान्वित। ये लाभ राज्य सेवा अधिकारी को छोड़कर राज्य कर्मचारियों को मिलेगा। जयपुर में बहुमंजिला भवनों को पेयजल कनेक्शन उपलब्ध कराने के लिए प्रस्तावित नीति को जल्द ही अंतिम रूप देकर पास कराया जाएगा ताकि लंबे समय से पेयजल कनेक्शन का इंतजार कर रहे लोगों को राहत मिले। मंत्री डॉक्टर महेश जोशी की अध्यक्षता में जल भवन में इस बैठक हुई और नीति के प्रस्तावित ड्राफ्ट पर विस्तार से चर्चा भी। पाली में सुमेरपुर के किसानों का महापड़ाव खत्म हो गया है। देर रात 2:30 बजे प्रशासन और किसानों के बीच सुलह हुई। दो मुद्दों पर सहमति बनी। जल वितरण की आगामी बैठक जवाई में होगी। बंटवारे के बाद अंतिम स्रोतों में आने वाले पानी के लिए फिर से बैठक होगी। राजस्थान शिक्षक संघ प्रगतिशील जिला शाखा जालौर की ओर से तृतीय श्रेणी शिक्षकों के स्थानांतरण करने और शिक्षकों की विभिन्न लंबित समस्याओं को लेकर कलेक्टर कार्यालय के समकक्ष विशाल धरना प्रदर्शन किया गया। टोंक के मालपुरा में शिक्षकों के लेट आने पर नाराजगी, गुस्साए छात्र और ग्रामीणों ने विद्यालय के मुख्य द्वार पर ताला लगाकर प्रदर्शन किया है। सूचना पर सरपंच प्रतिनिधि भी मौके पर पहुंचे, अधिकारियों को बुलाने की मांग पर अड़े हैं। उदयपुर में जनता सेना राजस्थान के आह्वान पर बड़ी संख्या में कार्यकर्ताओं के साथ जनता सेना संरक्षक और पूर्व विधायक रणधीर सिंह भींडर ने उदयपुर जिला कलेक्ट्रेट के बाहर विभिन्न मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया। इसके बाद जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा को ज्ञापन भी सौंपा। राइट टू एजुकेशन की पुनर्भरण राशि का भुगतान करने की मांग को लेकर निजी शिक्षण संस्थानों के संचालकों ने शुक्रवार को हनुमानगढ़ जंक्शन में जिला शिक्षा अधिकारी माध्यमिक कार्यालय के सामने क्रमिक अनशन और धरना दिया। पहले दिन स्वयंसेवी शिक्षण संस्था संघ जिलाध्यक्ष सुरेश शर्मा, फूल सिंह सहित अन्य शिक्षण संस्थाओं के संचालक क्रमिक अनशन पर बैठे। हनुमानगढ़ जिले के मिर्जावली मेरगांव में 11 अक्टूबर को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बंद होने के चलते सड़क पर ही प्रसव होने के मामले में आक्रोशित ग्रामीणों ने प्रदर्शन किया। साथ ही दोषी डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। बीज निगम अध्यक्ष धीरज गुर्जर की गौरक्षा के रूप में निकाली जा रही 2 दिवसीय पदयात्रा को बीजेपी ने ढोंग बताया। बीजेपी नेताओं ने धीरज गुर्जर पर राजनीतिक फायदे के लिए गायों का सहारा लेने का आरोप लगाया है। सवाई माधोपुर के मलारना डूंगर उपखंड मुख्यालय पर सिविल न्यायालय मुंसिफ कोर्ट खोलने की मांग की, जिसको लेकर अभिभाषक संघ के तत्वाधान में क्षेत्र के ग्रामीणों ने उप जिला कलेक्टर किशन को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। अलवर के शिवाजी पार्क पुलिस थाना इलाके में बीती रात पुरानी रंजिश के चलते एक युवक का अपहरण कर लिया गया। आकाश नाम के युवक को ब्रेजा गाड़ी में आए युवकों ने अगवा किया, जिसके बाद पूरी रात उसे घुमाते रहे। लूटपाट की घटना को भी अंजाम दिया।
चित्तौड़गढ़ जिला पुलिस अधीक्षक राजन दुष्यंत के दिशा निर्देश पर एनडीपीएस एक्ट में वांछित अभियुक्त, स्थायी वारंटी भगोड़े और उद्घोषित अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए चलाए जा रहे विशेष अभियान, जिसके तहत गिरफ्तार वारंटियों को कोर्ट में पेश किया गया। राजस्थान हाईकोर्ट ने शिक्षक दिवस पर आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में हंगामा करने वाले राजस्थान उर्दू शिक्षक संघ के प्रदेशाध्यक्ष अमीन अली कायमखानी के निलंबन के मामले में दखल से इनकार कर दिया है। राजस्थान हाईकोर्ट ने दहेज प्रताड़ना और पत्नी को आत्महत्या के लिए उकसाने के मामले में 36 साल बाद फैसला सुनाया है। अदालत ने अभियुक्त पति को निचली अदालत में मिली 8 साल की सजा को पूर्व में भुगती हुई 1 साल की अवधि तक कम कर दिया है। जस्टिस नरेंद्र सिंह की एकल पीठ ने आदेश बनवारी माली की अपील पर दिए। बारां के समरानिया कस्बे में एक सहरिया युवक की पड़ोसी ने आपसी रंजिश के चलते लाठियों से पिटाई कर दी, जिससे युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। आनन फानन में उसे केलवाड़ा चिकित्सालय में रेफर किया गया। डॉक्टरों ने कोटा रेफर किया। वहीं मारपीट करने वालों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। बीकानेर में मंडी व्यापारी ने मारपीट कर रुपए छीनने का मामला सामने आया है। 50,000 रुपए छीनने का आरोप है। व्यापारी के हाथ पैरों में गंभीर चोटें आई हैं। घटना नया शहर थाना इलाके की है। राजधानी जयपुर के चौमू में मुख्य बस स्टैंड पर अतिक्रमण हटाने गए नगर पालिका के दस्ते के साथ मारपीट का वीडियो वायरल हो रहा है। ये वीडियो शुक्रवार शाम का बताया जा रहा है। शाम के समय नगर पालिका का दस्ता बस स्टैंड पर अतिक्रमण हटाने गया था, तभी एक दुकानदार पेचकस लेकर हमला करने पर उतारू हो गया। डूंगरपुर पुलिस की स्पेशल टीम ने NH 48 पर नकली सीमेंट बनाने वाली फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है। नेशनल हाईवे पर एक होटल के पीछे ये फैक्ट्री चल रही थी। मौके से तैयार नकली सीमेंट के 45 कट्टे और तमाम मशीनें बरामद की गई। कोटा में नर्सिंग छात्र के अपहरण के मामले में पुलिस ने 5 आरोपियों को टोंक से गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से घटना में इस्तेमाल हुई बोलेरो गाड़ी को भी जब्त किया है। जयपुर में एसपीएस स्टेडियम में सट्टा कारोबार का भांडाफोड़ हुआ है। यहां क्रिकेट मैच देखकर सट्टा कारोबार हो रहा था। सैयद मुश्ताक ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट पर सट्टा कारोबार चलाया जा रहा था। मौके से करीब 70 से ज्यादा मोबाइल फोन, करोड़ों का हिसाब किताब बरामद हुआ है। कोटा एसीबी की टीम ने बूंदी के तालेड़ थाने के एसआई को 20,000 की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया। एसआई ने परिवादी के खिलाफ चल रहे मुकदमे में एफआईआर पेश करने के एवज में 50,000 की घूस मांगी थी। कोटा जिले के रामगंज मंडी में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत मिलावटखोरों पर शिकंजा कसा गया। एसडीएम विनोद कुमार मीणा की अगुवाई में कोटा से खाद्य सुरक्षा विभाग की टीम ने शहर के स्वीट्स और दूध डेयरियों पर जांच की और साथ ही साथ दुकानों से मिठाई, मावा, पनीर के सैंपल भी लेकर भेजे। सीकर के नीमका थाना में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत चिकित्सा विभाग ने पाटन और नीमका थाना क्षेत्र में कार्रवाई की है। जांच के लिए 7 सैंपल लिए गए। पाटन के जय भवानी बीकानेर रसगुल्ला भंडार के यहां से घी और मिल्क क्रीम, बागड़ी मिष्ठान मावा भंडार से यहां से मावा सैंपल भी लिया गया।
करौली में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत स्वास्थ्य विभाग की टीम ने 200 किलो दूषित मिठाई कलाकंद जब्त किया है, जिसके जांच के बाद चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग ने नष्ट कराया। दौसा कोतवाली थाना पुलिस ने NH 21 पर अवैध परिवहन की जा रही शराब से भरी एक पिकअप को जब्त किया। पुलिस ने पिकअप से 200 कार्टन शराब बरामद की। झालावाड़ जिले के झालरापाटन शहर के ग्रोथ सेंटर इलाके में बंद पड़ी एक फैक्ट्री के कुएं के एक व्यक्ति का शव रस्सी और पत्थरों से बंधा पड़ा मिला। घटना की जानकारी मिलते ही ग्रोथ सेंटर इलाके में सनसनी फैल गई। सीकर में राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत शहर के नवलगढ़ रोड और पिपराली रोड पर कार्रवाई की गई। कई होटल, रेस्टोरेंट, ढाबों और कैफे सहित कई प्रतिष्ठानों पर निरीक्षण हुआ। चित्तौड़गढ़ के निम्बाहेड़ा में मंगलवार राजमार्ग पर एक कार ने बाइक सवार को टक्कर मार दी। बाइक पर सवार दोनों व्यक्ति घायल हो गए। घायलों को हॉस्पिटलाइज कराया गया। फिलहाल घायलों का इलाज जारी है। कोटा के सुल्तानपुर में अनियंत्रित ट्रक पेड़ से टकरा गया। स्टेट हाईवे 70 पर सनीजा बावली धूम के पास यह हादसा हुआ। टक्कर से ट्रक का केबिन चकनाचूर हो गया। केबिन फंसे ट्रक ड्राइवर को बामुश्किल बाहर निकाला गया। अलवर के बारोड़ में नेशनल हाईवे संख्या 48 पर बड़ा सड़क हादसा हो गया। सुबह सुबह 3 बजे धैमी गांव के पास दो ट्रेलर में भीषण टक्कर हो गई। हादसे में 3 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। पाली नगर परिषद में आग लग गई। जिस जगह ये आग लगी वहां पास ही पट्टों की फाइलें हैं। पट्टों को लेकर सवाल के घेरे में हमेशा से नगर परिषद था। ऐसे में ये आग भी संदेह के घेरे में है। हनुमानगढ़ जिले के पीलीबंगा स्थित श्रीगंगानगर सूरतगढ़ नेशनल हाईवे पर फॉर्च्यूनर कार और बाइक की टक्कर हो गई। हादसे में बाइक सवार दंपत्ति के मौके पर मौत हो गई। मृतक चंद सिंह पत्नी अपनी राजन कौर अस्पताल से दवा दिलवाने के लिए लेके जा रहा था। कोटा की रामगंज मंडी के चेचट क्षेत्र के मोतीनगर में दर्दनाक सड़क हादसा हुआ। हादसे में एक महिला की मौत हो गई। देवस्थान दर्शन करने आए थे। इस दौरान बाइक सवार तीनों कोटा स्टोन से लदे ट्रक की चपेट में आ गए। ट्रक चालक फरार हो गया। धौलपुर जिले के सदर थाना क्षेत्र के धीमरी गांव के पास सड़क हादसे में एक युवक की मौत हो गई। हादसे की सूचना मिलते ही अस्पताल पहुंची पुलिस ने मृतक युवक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और शव को मोर्चरी में रखवाया। धौलपुर जिले के सैपुर थाना क्षेत्र के गुर्जा गांव में 5 वर्षीय मासूम की पानी भरे गड्ढे में डूबने से मौत हो गई। धौलपुर पंचायत समिति के ग्राम पंचायत सरानी में शुक्रवार को समाज विशेष के लोगों ने भीमराव अंबेडकर की मूर्ति स्थापित कर दी, जिसका विरोध स्थानीय ग्राम पंचायत और ग्रामीणों द्वारा किया गया। मौके पर पहुंची पुलिस और प्रशासन ने ग्रामीणों से समझाइश कर समस्या का समाधान किया। उदयपुर अहमदाबाद हाईवे पर लंबा जाम लगा हुआ है। बलीचा से दबारी तक ये जाम लगा है। बलीचा के पास फ्लाईओवर ब्रिज का निर्माण चल रहा है, जिसकी वजह से यहां पर यह जाम की स्थिति बनी हुई है। राजधानी जयपुर के जगतपुरा स्थित पामकोट कॉलोनी में पैंथर के मूवमेंट में दहशत का माहौल है। देर रात पैंथर कॉलोनी की सड़क पर घूमते हुए देखे गए। पैंथर के मूवमेंट सीसीटीवी में कैद हो गई है, जिसको लेकर वन विभाग मुस्तैद है, सूचना दे दी गई है।
बाली उपखंड के सैड़ा की पहाड़ियों पर एक मादा पैंथर शावक के साथ नजर आई। पैंथर अपने 3 बच्चों के साथ अटखेलियां कर रही थी। जवाई क्षेत्र में पहले से 50 से ज्यादा पैंथर फैमिली है। इस बार फैमिली के बढ़ाने की भी संभावना है। नागौर में मृतक के कुरडाया गांव में फसल खराब होने की शिकायत के 20 दिन बाद बीत जाने के बाद भी बीमा कर्मियों के नहीं पहुंचने की जी मीडिया की खबर का बड़ा असर हुआ है। कृषि विभाग की 6 सदस्यीय टीम ने फसल खराब होने का सर्वे किया, जिसके बाद किसानों को जल्द मुआवजा अब मिल सकेगा। भारतीय सेना के 13 और मठ यूनिट कैंट हिसार में कार्यरत कोटा कासिम के उजोली गांव में हवलदार परमानंद यादव की गुरुवार रात ड्यूटी करते समय दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। उनका पार्थिव देह शुक्रवार दोपहर उनके पैतृक गांव उजोली लाया गया, जहां पूरे राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया गया। बदेसर पंचायत समिति में शुक्रवार के दिन साधारण सभा की बैठक आयोजित की गई, जिसमें कार्यक्रम की अध्यक्षता बदेसर प्रधान सुशीला कुंवर ने की। बैठक के दौरान टैंकर के भुगतान की समस्या की चर्चा की गई। ठेकेदार के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की बात विधायक जिनगर ने की। जोधपुर के लूणी कस्बे में इन दिनों पेयजल समस्या के हालात ये हैं कि कस्बे में एक महीने से ग्रामीणों को पेयजल समस्या से जूझना पड़ रहा है। कस्बे के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में भी पेयजल की समस्या उत्पन्न हो चुकी है, जिसके चलते जनसहयोग द्वारा पानी के टैंकर से पानी डलवाया जा रहा है। बाल संरक्षण आयोग की दूसरी बार नवनियुक्त अध्यक्ष संगीता बेनीवाल के जन्मदिन के अवसर पर लूणी के कांग्रेस कार्यकर्ताओं और शुभचिंतकों ने उनके निवास स्थान पर जाकर उन्हें शुभकामनाएं दी। धौलपुर में बसेड़ी विधानसभा के सरमथुरा कस्बे में जिला पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह के विशेष निर्देशानुसार दीपावली के 5 दिवसीय त्योहार को ध्यान में रखते हुए बाजारों में खरीदारी की बढ़ती भीड़ के मद्देनजर विशेष चेकिंग अभियान चलाया गया। लूणी विधायक महेंद्र सिंह बिश्नोई ने विधानसभा क्षेत्र में पेयजल समस्या समाधान को लेकर बड़ी राहत दी है। विधायक बिश्नोई के अनुशंसा पर विधानसभा क्षेत्र में जलदाय विभाग के मुख्य अभियंता ग्रामीण के आरके मीणा ने 1 करोड़ 30 लाख रुपए की राशि खर्च करने की स्वीकृति दे दी है। जोधपुर के बिलाड़ा में जय श्री कृष्ण मानव हितार्थ सेवा संस्थान के तत्वाधान में आयोजित 111 फीट तिरंगा और एम्बुलेंस के लोकार्पण समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में बोलते हुए केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि तिरंगा लहराने से राष्ट्रीयता की भावना पैदा होती है। ये राष्ट्रीयता की भावना पूरे देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जगा रहे हैं। राजस्थान राज्य विमुक्त घुमंतु और अर्ध घुमंतु कल्याण बोर्ड की अध्यक्ष उर्मिला योगी शुक्रवार को जालौर दौरे पर रहीं। उन्होंने जन सुनवाई कर गाड़िया लोहार कालबेलिया समेत जिले के विमुक्त घुमंतु अर्ध घुमंतु समाज के लोगों से मिलकर परिवाद सुने।
जालौर में जिला स्तरीय भामाशाह और प्रेरक सम्मान समारोह शुक्रवार को जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थान डाइट में आयोजित किया गया। जिले के स्कूल में विभिन्न कार्य और नवनिर्माण में सहयोग करने वाले जिले के 101 भामाशाहों और 24 प्रेरकों को सम्मानित किया गया। सवाई माधोपुर के बावली में त्योहारी सीजन को देखते हुए पुलिस अलर्ट मोड पर है। पुलिस अधीक्षक सुनील कुमार बिश्नोई के निर्देशानुसार बामनावास पुलिस द्वारा दिन के उजाले समेत रात के अंधेरे में भी लगातार वाहनों की जांच को लेकर विशेष अभियान चल रहा है। बारां के आदिवासी अंचल क्षेत्र में शाहबाद में 4 महीने से सहरिया परिवारों को राशन सामग्री का किट नहीं मिल पा रहा। रसद विभाग तो खाद्य सामग्री की सप्लाई हो चुकी है, लेकिन वितरण में समस्याएं आ रही हैं। नागौर में टीबी मुक्त अभियान को लेकर खंड मुख्य चिकित्सा अधिकारी कार्यालय में जिला क्षय रोग अधिकारी डॉक्टर श्रवण राव की अध्यक्षता में टीबी मुक्त अभियान को लेकर बैठक आयोजित की गई। बैठक में DR TB coordinator Sunil Harsh ने एएनएम और आशा को डिजिटल हेल्थ ऐप द्वारा सर्वे करना और रिपोर्टिंग के बारे में विस्तार से जानकारी दी। चित्तौड़गढ़ के कपासन में बेसहारा गायों के लिए 2 करोड़ की लागत से 13 पशु आश्रय स्थल बनेंगे। पंचायत समिति प्रधान भैरूलाल चौधरी के मुताबिक पंचायत समिति के 13 ग्राम पंचायतों में निराश्रित गायों के लिए 15-15 लाख रुपए की लागत से 13 पशु आश्रय स्थल के निर्माण किए जाएंगे। डीडवाना में लाडू पंचायत समिति सभागार में क्षेत्रीय विधायक मुकेश भाकर ने ब्लॉक स्तरीय अधिकारियों की बैठक ली। बैठक में विधानसभा क्षेत्र के लिए बजट घोषणाओं के दौरान स्वीकृत विकास कार्यों के अलावा विभिन्न विभागों में आमजन से जुड़े कार्यों के संबंध में अधिकारियों से फीडबैक लिया। नगर परिषद बाड़मेर में वार्ड संख्या 42 के पार्षद सिकंदर खिलजी ने विधवा महिला के पट्टे के नियमित शुल्क भरकर मकान का मालिकाना हक उसे दिलाया। गंगानगर विधायक राजकुमार गौड़ ने कोडा चौक से लेकर उद्यम सिंह चौक तक सड़क निर्माण कार्य का शिलान्यास किया। इस अवसर पर उन्होंने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा प्रदेश भर में करवाए जा रहे विकास कार्यों को उल्लेख करते हुए बताया कि इस सड़क के निर्माण पर 109.20 लाख की लागत आएगी। केकड़ी के राज्य आयुष अनुसंधान केंद्र में ज्यादातर ताले लटके मिलते हैं। दरअसल सरकारी अधिकारी ही जनता को लाभ पहुंचाने के लिए शुरू किए गए इस केंद्र को पलीता लगा रहे हैं। ये एक अधिकारी को तैनात किया गया था ताकि आयुर्वेद पर रिसर्च किया जा सके, लेकिन अधिकारी ऑफिस में नदारत रहता है। राजस्थान आईएएस एसोसिएशन की तरफ से एचसीएम रीपा में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें कोरोना काल में सेवानिवृत्त हुए आईएएस और ब्यूरोक्रेट्स में नए आए आईएएस अधिकारियों को सम्मानित किया गया। सीकर के लोसल कस्बे में आरपी पंसारी जन सेवा ट्रस्ट की ओर से limpyskin डिजीज से पीड़ित गोवंश के इलाज के लिए संचालित आइसोलेशन शिविर में गोसेवा कर रहे गोभक्तों और पशु चिकित्सकों का सम्मान किया गया। भोपालगढ़ पंचायत समिति क्षेत्र के रजलानी ग्राम पंचायत के युवा सरपंच और एनसीवाई के राष्ट्रीय संयोजक पारस गुर्जर ने दीपावली पर गांव को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए 11 दिवसीय विशेष सफाई अभियान का शुभारंभ किया। डूंगरपुर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की बैठक हुई। बैठक में 16 अक्टूबर से शुरू होने वाले बाल विवाह मुक्त भारत अभियान की कार्य योजना को लेकर चर्चा की गई।
अलवर क्षेत्र के उमरैण ब्लॉक में कैबिनेट मंत्री टीकाराम जूली की अध्यक्षता में साधारण सभा की बैठक आयोजित की गई। बैठक में प्रधान सहित बड़ी संख्या में जनप्रतिनिधि और विभागीय अधिकारी मौजूद रहे। चिरंजीवी मैराथन का बीकानेर में आयोजन किया गया, जहां बड़ी संख्या में लोगों ने भाग लिया। जिला कलेक्टर भी इसमें शामिल हुए। मैराथन दौड़ के लिए 4 वर्गों में विजेताओं को सम्मानित किया। सीकर जिले के श्री माधोपुर इलाके में मऊ ग्राम पंचायत के रिद्धि सिद्धि मैरिज गार्डन में भाजपा की लक्ष्मणगढ़ विधानसभा क्षेत्र में आगामी दिनों में आयोजित होने वाली विरोध प्रदर्शन रैली को लेकर बैठक हुई। बाड़मेर जिला मुख्यालय स्थित आराधना भवन, साधना भवन और सूरत गुजरात में शासन गर्जना के बैनर का विमोचन किया गया। बीकानेर में विवाहिता से मारपीट का मामला सामने आया है। पीड़िता ने अपने ससुर पर लोहे की रॉड से मारपीट का आरोप लगाया, पुलिस को शिकायत की है। भीलवाड़ा की सहाड़ा पंचायत समिति में साधारण सभा को लेकर हंगामा हो गया। विकास अधिकारी पर पंचायत समिति के बजट से विकास कार्य नहीं करवाने के आरोप लगाते हुए प्रधान और जिला परिषद सदस्य ने सहाड़ा विकास अधिकारी के कमरे पर ताला लगा दिया। ब्यावर में नदी में महिला के कूदने की आशंका के चलते पुलिस प्रशासन और अग्निशमन दल की बेवजह परेड हो गई। करीब 2 घंटे तक नदी में महिला को ढूंढने का कार्यक्रम चलता रहा। काफी देर बाद जाकर पता चला कि जिस महिला को नदी में ढूंढा जा रहा है, असल में वो अपने रिश्तेदार को घर सुरक्षित है। चित्तौड़गढ़ के इंदिरा गांधी स्टेडियम में भक्ति संगीत के गायक कलाकार बाबा हंसराज रघुवंशी ने भक्ति गानों की प्रस्तुतियां दी। स्टेडियम में समा बांध दिया, भीड़ देखी गई। स्पेनिश अखबार ने भारतीय अर्थव्यवस्था की तरक्की पर सपेरे का कार्टून बनाकर उड़ाया मजाक, भगवा रंग में दिखाया गया सांप। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का पीएम मोदी पर आपत्तिजनक बयान। ललन ने पीएम को कहा डुप्लीकेट ओबीसी, पीएम बीजेपी को बताया बहरूपिया, बीजेपी ने कहा कि अति पिछड़ों का अपमान है ये। यूपी में सर्वे के बाद अवैध मदरसों का होने लगा खुलासा। अब तक 900 से ज्यादा मदरसों का पता चला है। ज्यादातर मदरसों को मिला करोड़ों का फंड। ज्ञानवापी पर सांसद शफीकुर रहमान बर्क का विवादित बयान, कहा मस्जिदों के खिलाफ कार्रवाई के लिए बहाने ढूंढ रही है बीजेपी। राशिद अलवी ने कहा दूसरी बाबरी बनाने की कोशिश। हिमाचल के साथ गुजरात के चुनाव नहीं कराए जाने पर विपक्ष ने चुनाव आयोग पर उठाए सवाल। कांग्रेस ने कहा कि आयोग दबाव में कर रहा है काम, पीएम की रैली की वजह से नहीं हुई गुजरात में घोषणा। गुजरात चुनाव को लेकर पीएम आवास पर हुई अहम बैठक। गृहमंत्री अमित शाह, गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, प्रदेश अध्यक्ष सीआर पाटिल समेत कई नेता मौजूद रहे। अपराधी का हमशक्ल होना ग्रेटर नोएडा के कारोबारी को पड़ गया भारी। अबू धाबी में फ्लाइट चेंज करते वक्त हो गया गिरफ्तार। विदेश मंत्रालय के पहल पर किया गया रिहा। पटना पहुंचे शशि थरूर का दावा, कहा मैं ही हूं कांग्रेस का आधिकारिक उम्मीदवार, अंतरात्मा की आवाज सुनकर करे वोट।
महाराष्ट्र की गढ़चिरौली में पकड़ा गया आदमखोर टाइगर। विदर्भ क्षेत्र के 3 जिलों में 10 महीने के भीतर 13 लोगों का बन चुका था शिकार। नोएडा के सेक्टर 18 में मल्टीलेवल पार्किंग के 5वीं फ्लोर से गिरने से युवक की मौत। ग्रिल को पार करते वक्त बना रहा था वीडियो, बैलेंस बिगड़ा, नीचे गिरा, मौत। ऑस्ट्रेलिया पढ़ने गए शिवम गर्ग पर सिडनी में हुआ हमला। शिवम पर धारदार हथियार से किया गया हमला, अस्पताल में इलाज जारी। टर्की के उत्तरी बार्टिन प्रांत में कोयले की खदान में खनन के दौरान हुआ विस्फोट। विस्फोट में अब तक 14 लोगों की मौत, 28 घायल। नाइजीरिया में बाढ़ का कहर जारी। बाढ़ के कारण 500 से ज्यादा लोगों की गई जान, करीब 90,000 लोग बेघर। कंबोडिया में नदी पार करने के दौरान डूबी नाव, हादसे में 9 छात्रों की मौत। सऊदी अरब सरकार का महिलाओं को लेकर बड़ा फैसला, अब पुरुषों के बिना भी महिलाएं कर सकेंगी हज या उम्रा। अमेरिका के उत्तरी कैरोलिन में 15 साल की किशोरी ने गोली मारकर 5 लोगों की हत्या कर दी। पुलिस कर रही है पूरे मामले की जांच। यूक्रेन में हमलों को लेकर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का बयान, बोले फिलहाल यूक्रेन पर और हमलों की आवश्यकता नहीं। यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की की रूस को लेकर बड़ा बयान, कहा रूस निराशा के माहौल में है। दुबई में इलेक्ट्रिक फ्लाइंग कार का सफल परीक्षण, 90 मिनट तक कार ने भरी उड़ान, चीनी कंपनी ने किया परीक्षण। आईएमएफ ने रूस यूक्रेन युद्ध को वैश्विक आर्थिक मंदी का सबसे बड़ा कारण बताया। आईएमएफ ने रूस से युद्ध रोकने की अपील की है। T20 विश्व कप में जसप्रीत बुमराह की जगह मोहम्मद शमी भारतीय टीम में हुए शामिल। चोटिल होने की वजह से विश्व कप की टीम से बाहर हैं बुमराह। 2023 में पाकिस्तान में होगा एशिया कप। एशिया कप के लिए भारतीय क्रिकेट टीम 15 साल बाद कर सकती है पाकिस्तान का दौरा, बीसीसीआई ने दिए संकेत। T20 विश्व कप के लिए फखर जमान बने पाकिस्तान टीम का हिस्सा। टीम ने उस्मान कादिर की ली जगह, चोट लगने की वजह से उस्मान कादिर टीम से हुए हैं बाहर। T20 विश्व कप से पहले ऑस्ट्रेलिया के सामने बल्लेबाज डेविड वार्नर हुए चोटिल। वार्नर की चोट ने बढ़ाई ऑस्ट्रेलिया की मुश्किलें। चोट लगने के कारण इंग्लैंड के खिलाफ तीसरी T20 में नहीं, T20 से बाहर हुए डेविड वार्नर। अंडर 17 महिला फीफा वर्ल्ड कप में मोरक्को से हारी भारतीय टीम, 3-0 से भारत को मिली हार। एकता कपूर को सुप्रीम कोर्ट ने लगाई फटकार। वेब सीरीज में आपत्तिजनक कंटेंट को लेकर कोर्ट ने लगाई है फटकार। कहा युवाओं के दिमाग को दूषित कर रहा है ऐसा कंटेंट। 72 साल की उम्र में एक्टर रॉबी कोल्ट्रेन का हुआ निधन। रॉबी ने फिल्म हैरी पॉटर में निभाई थी हैग्रिड की भूमिका। देश के जवानों के लिए एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा ने की अपील, कहा देश के लिए शहीद हुए सैनिकों के परिवार की देखभाल करना हमारी जिम्मेदारी। आयुष्मान खुराना की फिल्म डॉक्टर जी सिनेमाघरों में हुई रिलीज। पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर फिल्म ने की अच्छी खासी शुरुआत।
मानुषी छिल्लर और जॉन अब्राहम की फिल्म तेहरान की शूटिंग हुई खत्म, सच्ची घटनाओं पर आधारित है ये फिल्म।